ओम शान्ती आज बाबा के 27 तारिके महवाक्य हैं बाबा ने आज कहा मीठे बच्चे तुम आए हो बाब से हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस का वर्सा लेने इश्वरिय मत पर चलने से ही बाब का वर्सा मिलता है प्रश्ण है बाब ने सभी बच्चों को विकल्प जीत बनने की युक्ती कौन सी बताई है उत्तर में बाबा ने कहा विकल्प जीत बनने के लिए अपने को आत्मा समझ भाई-भाई की द्रिष्टी से देखो शरीर को देखने से विकल्प आते हैं इसलिए ब्रकुटी में आत्मा भाई को देखो पावन बनना है तो यह द्रिष्टी पक्की रखो निरंतर पतित पावन बाप को याद करो याद से ही कट निकलती जाएगी खुशी का पारा चड़ेगा और विकल्पों पर विजय प्राप्त कर लेंगे ओम शान्ती शिव भगवान वाच्च अपने साली ग्रामों प्रती शिव भगवान वाच्च है तो जरूर शरीर होगा तब तो वाच्च होगा बोलने के लिए मुख जरूर चाहिए तो सुनने वालों को भी कान जरूर चाहिए आत्मा को कान मुख चाहिए अभी तुम बच्चों को ईश्वरिय मत मिल रही है जिसको राम मत कहा जाता है दूसरे फिर हैं रामन मत पर ईश्वरिय मत और आसुरी मत इश्वरिय मत आधा कल्प चलती है बाप इश्वरिय मत देकर तुमको देवता बना देते हैं फिर सत्यूग द्रेता में वही मत चलती है वहाँ जनम भी थोड़े हैं क्योंकि योगी लोग है और द्वापर कल्यूग में है रावन मत यहां जनम भी बहुत है क्योंकि भोगी लोग हैं इसलिए आयू भी कम होती है बहुत संप्रदाए हो जाती है और बहुत दुखी होते हैं राम मत वाले फिर रावन मत से मिल जाते हैं तो सारी दुनिया की रावन मत हो जाती है फिर बाप आकर सब को राम मत देते हैं सत्युग में है राम मत इश्वर्य मत उसको कहा जाता है स्वर्ग इश्वर्य मत मिलने से स्वर्ग की स्थापना हो जाती है आधा कल्प के लिए वह जब पूरी होती है तो रावन राच्चे होता है उसको कहा जाता है आसुरी मत अब अपने से पूछो हम आसुरी मत से क्या कर आगे जैसे की नर्कवासी थे, फिर स्वर्गवासी बनते हैं शिवाले में, सत्युक्त रेता को शिवाले कहा जाता है, जिस नाम से स्थापना होती है, तो जरूर उनका नाम भी रखेंगे, तो वह है शिवाले, जहां देवता रहते हैं, रचैता बाप ही तुमको यह बाते स सारी रचना इस समय उनको बुलाती है हे पतित पावन वा हे लिब्रेटर रावन के राज्य से वा दुख से छुडाने वाले अभी तुमको सुख का मालूम पड़ा है तब इसको दुख समझते हो नहीं तो कई इसको दुख थोड़े ही समझते हैं जैसे बाप नौलेजफुल है, मनुष्य स्रिष्टी का बीज रूप है तुम भी नौलेजफुल बनते हो बीज में जाड की नौलेज होती है परन्तु वह है जड़ अगर चैतन्य होता तो बता देता तुम चैतन्य जाड के हो इसलिए जाड को भी जानते हो बाप को कहा जाता है मनुष्य स्रिष्टी का बीज रूप सत्चित आनंद स्वरो इस जाड की उत्पत्ती और पालना कैसे होती है यह कोई नहीं जानते ऐसे नहीं नया जाड उत्पन होता है यह भी बाप ने समझाया है पुराने जाड वाले मनुष्य बुलाते हैं कि आकर रावन से लिबरेट करो क्योंकि इस समय रावन राच्य है मनुष्य तो न रचैता को न रचना को जानते खुद बाब बतला रहे हैं मैं एक ही बार हेवन बनाता हूँ heaven के बाद फिर hell बनता है रावन के आने से फिर वाम मार्ग में चले जाते हैं सत्युग में health, wealth, happiness सब होती है तुम यहां आए हो बाप से वर्षा लेने health, wealth, happiness का क्योंकि स्वर्ग में कभी दुख होता नहीं तुम्हारी दिल में है कि हम कलप कलप पुर्षोत्तम संगम युग में पुर्षार्थ करते हैं नाम ही कैसा अच्छा है और कोई युग को पुर्षोत्तम थोड़े ही कहते हैं उनमें तो सीड़ी नीचे उतरते जाते हैं बाप को बुलाते भी हैं समर्पन भी करते हैं लेकिन यह मालूम नहीं रहता कि बाप कब आएगा पुकारते तो हैं ओ गौड फादर लिब्रेट करो गाइट करो लिब्रेटर बनेंगे तो जरूर आना पड़े फिर गाइड बनकर ले जाना पड़े बाप बच्चों को बहु होते हैं वह है हद का बाप यह है बेहद का बाप बाबा क्रिएटर है रच कर के फिर उनकी पालना भी करते हैं पुनर जनम तो लेना पड़ता है किसको दस किसको बारा बच्चे होते हैं परंतु वह सब हैं हद के सुख जो काग विश्ठा समान है तमो प्रधान बन जाते हैं तमो प्रधान में सुख नहीं होता तमो प्रधान में सुख बहुत थोड़ा है तुम सतो प्रधान बनते हो तो बहुत सुख होता है सतो प्रधान बनने की युक्ती बाप आकर बताते हैं बाप को Almighty Authority कहा जाता है मनुष्य समझते हैं God Almighty Authority है तो जो चाहे सो कर सकते हैं में मरे हुए को जिन्दा कर सकते हैं एक बार कोई ने लिखा अगर आप भगवान हैं तो मक्षी को जिन्दा करके दिखाओ ऐसे धेर प्रश्न पूछते हैं तुमको बाप ताकत देते हैं जिससे तुम रावन पर जीत पाते हो बंदर से मंदिर लाइक बनते हो उन्होंने फिर क्या-क्या बना दिया है वास्तव में तुम सब सेताएं भक्तियां हो तुम सब को रावन से छुडाया है रावन द्वारा तुमको कभी भी सुख नहीं मिल सकता इस समय सब रावन की जेल में है राम की जेल में नहीं कहेंगे राम आते हैं रावन की जेल से छुडाने रावन दस्सिर वाला बनाते हैं उनको वीस भुजायें दिखाई हैं बाप ने समझाया है कि पाँच विकार पुरुष में, पाँच विकार इस्त्री में, उनको कहते हैं रावन राच्य वपाँच विकार रुपी माया का राच्य। ऐसे नहीं कहेंगे इनके पास बहुत माया है, माया का नशा चड़ा हुआ है, नहीं। धन को माया नहीं कहेंगे, धन को संपत्ती कहा जाता है, तुम बच्चों को संपत्ती आदी बहुत मिलती है, तुमको कुछ भी मांगने की दरकार नहीं, क्योंकि यह तो पढ़ाई है, पढ़ाई में मांगना होता है क्या? टीचर जो पढ़ाएंगे वे स्टूडेंट पढ़ेंगे, जितना जो पढ़ेंगे उतना पाएंगे, मांगने की बात नहीं, इसमें पवितरता भी चाहिए, एक अक्षर की भी वेल्यू देखो कितनी है, पदमा पदम, बाप को पहचानों याद करो, बापने पहचान दी है, जैसे आत्मा बिंदी है, वैसे मैं भी आत्मा बिंदी हो, वेह तो एवर पवितर है, शान्ती ग्यान पवितरता का सागर है, एक की ही महिमा है, सबका पोजीशन अपना अपना होता है, नाटक भी बनाया है, कणकण में भगवान, जिन्नोंने नाटक देखा होगा, वेह जा जो महावीर बच्चे हैं, उनको तो बाबा कहते हैं, तुम भल कहां भी जाओ, सिर्फ साक्षी होकर देखना चाहिए, अभी तुम बच्चे, राम राज्च स्थापन कर रावन राज्च को खलास कर देते हो, यह है बेहद की बात, वह कहानिया हद की बना दी है, तुम हो सेना नाम रखा है, अब तुम्हारा नाम क्या रखें, तुम्हारा तो नाम रखा है, प्रज़ा पिता ब्रह्मा कुमार कुमारिया, शिव की तो सभी संतान है, सारी दुन्या की आत्माएं उनकी संतान है, शिव से तुमको शक्ति मिलती है, शिव बाबा तुमको ग्यान और उन्हों की है बाहु बल की शक्ति, भारत का प्राचीन राज्योग गाया हुआ है, चाहते भी हैं भारत का प्राचीन योग सीखें, जिससे पेराडाइस थाफन हुआ था, कहते भी हैं क्राइस से इतने वर्ष पहले पेराडाइस था, वह कैसे बना योग से, तुम हो प्र इसको कुदरत ही कहेंगे, बाप तो एवर शक्तिवान गोल्डन एज्ट है, अभी तुम उनसे शक्ति लेते हो, यह भी ड्रामा बना हुआ है, ऐसे नहीं कि हजार सोरियों से तेजो मैं है, वह तो जो जिसका भाव बैठता है, तो उस भावना से देखते हैं, आँखे लाल-ल हो जाती है, बस करो, हम नहीं सहन कर सकते, बाप कहते हैं, वह सब भक्ति मारक के संसकार है, यह तो नौलेज है, इसमें पढ़ना है, बाप टीचर भी है, पढ़ा भी रहे हैं, हमको कहते हैं, तुमको तमो प्रधान से सतो प्रधान बना है, बाबा ने समझाया है, here no evil, see no evil, talk no evil, मनुश्यों को पता नहीं है, कि है किसने कहा है, पहले बंदर का चित्र बनाते थे, अभी मनुश्यों का बनाते रहते हैं, बाबा ने भी नलनी बच्ची का बनाया था, मनुश्यों को भक्ति का नशा कितना है, भक्ति का राच्य है, अभी होता है ग्यान का राच्य, फ पहले सत्युक में जाते हैं, फिर जू मिसल नीचे उतरते हैं, बारा सो पचास वर्ष में दो कला कम होती है, चंदरमा का मिसाल है, चंदरमा को ग्रहन लगता है, कलाइं कम होने लगती हैं, फिर धीरे-धीरे कलाइं बढ़ती हैं, तो सोला कला होता है, वहा है अल्पकाल की ब राहू की दशा एकदम देवाला निकाल देते हैं ब्रसपती की दशा से हम चड़ते हैं वह बेहत के बाप को जानते रही हैं अब राहू की दशा तो सब पर बरोबर है यह तुम जानते हो और कोई नहीं राहू की दशा ही इन सॉल्वेंट बनाती है ब्रसपती की दशा से सॉल्वेंट बनते हैं भारत कितना सॉल्वेंट था एक ही भारत था सत्युग में राम राच्य पवित्र राच्य होता है जिसके महिमा होती है अपवित्र राच्य वाले गाते हैं मैं निर्गुन हारे में को की बाद थोड़े ही है बच्चे को हमेशा महत्मा कहा जाता है तुम फिर कहते हो कोई गुणना ही यह तो सारी दुनिया है जिनमें कोई गुणना होने के कारण राहू की दशा बैठी है अब बाप कहते हैं देदान तो छूटे ग्रहन अब जाना तो सबको है देह सही देह के स तभी धर्मों को छोड़ो, अपने को आत्मा निश्य करो, तुमको अब वापिस जाना है, पवित्र ना होने के कारण वापिस कोई भी जा नहीं सकता, अब बाप पवित्र होने की युक्ति बताते हैं, बेहत के बाप को याद करो, कई कहते हैं बाबा हम भूल जाते हैं, अनवर भी कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम बाप को भूल जाते हैं, तुम क्या कहते हो, मैं तुम्हारा बेहत का बाप हूँ, तुम आए हो बेहत का वर्सा लेने, निराकार बाप साकार में आए, तब तो पढ़ाए, अभी बाप ने इसमें प्रवेश किया है, यह है बाप द दादा, दोनों की आत्मा इस ब्रकुटी के बीच में है, तुम कहते हो बाप दादा, तो जरूर दोनों आत्मा होंगी, शिप बाबा और ब्रह्मा की आत्मा, तुम सब बने हो प्रजा पिता ब्रह्मा कुमार कुमारिया, तुमको नौलेज मिलती है, तो जानते हो, हम भाई भाई हैं फिर प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा हम भाई बहन बनते हैं यह याद पक्की चाहिए परंतु बाबा देखते हैं कि बहन भाई में भी नाम रूप की कशिश होती है बहुतों को विकल्प आते हैं अच्छा शरीर देखकर विकल्प आते हैं अब बाप कहते हैं आत्मे सब ब्रदर्स हैं, ब्रदर्स हैं तो बाप जरूर चाहिए, सबका एक बाप है, सभी बाप को याद करते हैं, अभी बाप कहते हैं सतो प्रधान बनना है, तो मामे कम याद करो, जितना याद करेंगे तो कठ निकलती जाएगी, खुशी का पारा चड़ेगा और कशिश होती रहेगी, नंबर वार पुर्शार्थ अनुसार, अच्छा, मीठे मीठे सिक्षिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार, गुद मॉनिंग, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी दादना के लिए मुखे सार है, पढ़ाई पर पूरा ध्यान देकर स्वयम को संपत्तिवान बनाना है, कुछ भी मांगना नहीं है, एक बाप की याद और पवितरता के दादना से पदमा पदम पती बनना है राहू के ग्रहन से मुक्त होने के लिए विकारों का दान देना है, येर नो इविल, सी नो इविल, टॉक नो इविल, जिन बातों से सीड़ी नीचे उतरे, निर्कुन बने उन्हें बुद्धी से भूल जाना है वर्दान है, पहले आप के मंत्र द्वारा सर्व का स्वमान प्राप्त करने वाले निर्मान सो महान भव यही महा मंत्र सदा याद रहे कि निर्मान ही सर्व महान है, पहले आप करना ही सर्व से स्वमान प्राप्त करने का आधार है महान बनने का यह मंत्र वर्दान रूप में सदा साथ रखना वर्दानों से ही पलते उड़ते मन्जिल पर पहुँचना मेहनत तब करते हो जब वर्दानों को कार्य में नहीं लगाते अगर वर्दानों से पलते रहो वर्दानों को कार्य में लगाते रहो तो मेहनत समाप्त हो जाएगी सदा सफलता और संतुष्टा का अनुभव करते रहेंगे स्लोगन है सूरत द्वारा सेवा करने के लिए अपना मुस्कुराता हुआ रमनीक और गंभीर स्वरूप इमर्च करो आज का अव्यक्त इशारा है किसके संसकार सरल मधुर होते हैं तो वह संसकार स्वरूप में आते हैं जब संसकार बाप दादा के समान बन जाएंगे तो बाप दादा के स्वरूप सभी को देखने में आएंगे जैसे बाप दादा वैसे हू बहू वही गुण वही करतव्य वही बोल वही संकल्प अनुभव होंगे सभी के मुख से निकलेगा यह तो वही लगते हैं ओम शान्ति